हलो दोस्तों आप सब्सक्राइब स्वागत है दोस्तों आज हम बात करें के वाले में कमजोडी कैसी भी हो चाहे वो साहिरी कमजोडी हो चाहे वो मरगाना कमजोडी हो चाहे वो टाइमिंग के रिलेट कमजोडी हो चाहे वो स्टेटनिक के रिलेट हो यहनी कमजोडी कैसी भी ह हो चाहे आपका पूरा सरीर हो पार्ट नहीं कर पाते हैं यह शक्क्र बैठना काम करने को या काम करने के लिडेम घंड़ आवज पूरे सरीर तो उसे नुस्खा है जिनको यह सारी समस्या होती है एक तो खाया पिया हो उनका सरी में नहीं लगता है दूसरी बात उनका जो है टाइमिंग को विले कर दिक्कत रहता है नाइट फाइल पर नाइट फाइल होता है वी रिख दम पानी के तरीके सो जाता है कोई चीछ देखते हैं कोई चीछ सोचते हैं तो पानी छोड़ जाता है और बेट पे अच्छा प्रफॉरमस नहीं कर पाते हैं अपने पार्टों को बढ़ावर से संतुष नहीं कर पाते हैं इसी के सासत और भी बहुत सारी समस्य होती हैं उनके सेक्स करने का मन नहीं होता है या एक बार कर लेते हैं तो फिर दूसरे बार मूट बनने में उनको हप्तों या महीनों लग जाते हैं तो ऐसी तमाम समस्याओं को यह जल से खतम करेंगा आप लोगों को बेंजों उसका पताने जा रहों तो सिंपली दोस्तों अगरा आप हमारे चैनल में पहली बार है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जिरू करना ना प्रस करना ना कि इस टापिक के वीडियो हमें साथ अप्लोड के लाते हैं तो एज कितनी भी हो और कोई भी हो जिनको यह समस्या है खास करके अंद्रोनी समस पाउडर गया तो सिंपली दोस्तों में आपको बताने जारह, इसको मात्र 21 दिन तक रगूलर यूज़ करना है, और इसको सिर्फ से सुबह में यूज़ करना है साम में आपको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, तो इस नुस्कों को बनाने के लिए, आपको सबसे पहल प्रचस कर सकते हैं अगर आपको आपके धर पे कोई पीछने की सुद्दा है या ग्लेंडर है या मिक्सी होगरा है तो आप पाउडर वहां से पर्चस ना करें फिर आप अख्षा या साबूत ले के आ जाए घर पही पाउडर कर ले ठीक है पाउडर करने के बाद में इसको कि ठाए सो गिराम दूद्ध चाहे वह गाई का हो चाहे वह भैस का हो ठीक है Congo मुच्छा brakes किसी कडहाई में में रखके चूले पर अइसोंगराय अंदर आपको एक चममच सफेद मुसलीिका ओडर डाल देना है और उसको धीरे धीरे उसको पकाना है जब धाइसो गिराम दूद आपका 125 सेमेल या 100 ml तक बचता है उसको उतार कर रख लीजिए और जब थोड़ा ठंडा हो जा है तो उसको पी लीजिए बस इसी तरीके से आपको आपको पर डे सुबा में या अपको इसी तरीके से यूज करना है और सामने आपको यूज नहीं करना है यानि फिर अगले दिन आपको थाइसो ग्राम दूद लेना है उसमें एक चम्मच जो है सफेग मुश्ली का पाउडर डालना है और उसको हलके हलके आँस से गरम करना है जब वह आधा बज्जा जो आपका दूद था कॉंटिटी का यानि थाइसो ग्राम था जब वह डेल सो मिल हो जाए डेल सो मिल ओडर को रख लेना है और थोड़ा सा ठंडा करे करें और उसको पी लेना थीक है तो इसी तरीके से आपको 21 दिन तक regular यूज करना है और इस 21 दिन के अंदर जब आप इसको यूज करोगे तो इसके दोरना को कोई खटी चीजे नहीं यूज करना है या खटी चीजे से तो आपको परहेज करना है कि खटी चीजे से नीम्बू है, अचार है, गोलोलप्पे है, पानी-पुडी है, इमली है, तो इन यो खटे चीजे होते हैं, जो खटे आइटम होते हैं, इनसे आपको परहेज करना है, इ 21 दिन के बाद यानि आपको पांच या छे दिन में आपको अच्छा कासा रिया डाना में चालू हो जाएगा आपके अदर अच्छा कासा ताकत इंपरूव होगा और आपके पूरी बॉड़ी को ये मेंटेन करेगा और आपके बॉड़ी के अंदर जितनी भी कमिया थी इतनी पर असानिया थी उनको जड़ से खतम करके और आपको एक्तम तंदृस्त बना देगा पहुत ही बेतिन उसका है तो तो सिंप्ली दोस्तों कर आप इसको यूज करना च करना कुछ भी नहीं बस आपको परेड़े जो है 200 ग्राम दूध लेना है और एक चमच सफेग मुष्य का पौडर उसी दियूद के अंदर डाल देना है और उसको धीरे धीरे आच में पकाना है जब आधा बचे उसको पी लेना है ठीक है इसी दिरे आपको 21 दिन तक यूज है तो आप 21 दिन भी यूज कर सकते हो एक महीना भी यूज कर सकते हो आपके उपर है इसको जितना चाहों कितना यूज कर सकते हो लेकिन कम से कम जो मैंने आपको बता है वो आपको कम से कम 21 दिन तक यूज करना है इससे तो बिल्कुल कम आपको यूज नहीं करना है इसके उ अब दोस्तों के वीडियो को पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आपको में चलिए पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें